एक बात से तो मैं सुनील की बात से एक चीज से तो मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूँ। हम इकट्ठे आए हैं फिर भी हम सहमत नहीं हैं। यो न्यू कह रहा था भाई इनका के पर्सनल स्वार्थ है। भाई एक बात बताओ, बिना स्वार्थ भी कोई घूमया करे? बताइयो,
आप घुमा जी
है?
मेरी बात सुनो जी, तो स्वार्थ वही है जी, समाज में सुधारने का
मार खाते घुमा आप।
बिना स्वार्थ तो कोई नहीं घूमता भाई।
स्वार्थ।
चाहे तो हमने घूम के स्वाद आंदा हो, चाहे हमने घूम के कुछ मिलता हो, चाहे हमने घूम के कोई उम्मीद बंधती हो, है? या हमने न्यू समझ में आ रहा हो कि भाई आपके बच्चों के सुधार के बिना मेरे बच्चे का सुधार संभव ही नहीं। भाई जयू गामराम सुखी होगा तो आके रोटी प्यार तो मिल जाएगी, और बैठांगे चार भाइया में बच्चे बढ़िया बतलावांगे, इससे बढ़िया जिंदगी नहीं हो सकती जब प्रेम प्यार हो तो। तो यू थोड़ा बड़ा स्वार्थ है के कति पर्सनल स्वार्थ है भाई। अपने बच्चे को उससे अच्छा समाज देना चाहते हैं जैसा हमारे को हमारे से बड़ों ने दिया। गलती क्या हुई? हमारे समाज के जो मारते बढ़ने थे ना, जो मेरे पापा और मेरी मम्मी की उम्र के जो लोग थे, उनने एक चीज गलत कर दी, बस बहुत भारी गलती कर दी। वह या कर दी, वह न्यू कहें कि जब समाज में किसी के कुछ गलत हो रहा हो ना, तो वह न्यू कहता ना के लेना है, तू घर बैठ। तो फिर क्या होया, समाज में लुच्चे गुंडे बदमाश लोगों ने पंचायता में जगह बना ली। शरीफ आदमी की चुप्पी ने ये समाज बर्बाद कर दिया, नाश कर दिया इसका। उस शरीफ आदमी तो बात करने लिए कड़े बापा भाई, जब उसने न्यू बताना पड़ेगा कि ईब कति खाई है थारे बच्चा की जिंदगी में, एक तरफ खाई एक तरफ कुआं, है ही नहीं रास्ता, हो तो बता दो। जमीन 90% बल्कि 99% किसान क्रेडिट कार्ड के नाम पर बैंक में दाखिल है, ठीक है जी।
सब में बड़ी है।
राशन गेहूं काट दिया राशन वाला का, इब चौल कटेंगे, तेल भी कट चुका है, फिर सब्सिडी न्यू कहा करेंगे, सब्सिडी में देवांगे। पानी का भी बिल आने लग गया, बिजली के बिल भी कब बद का रहे हैं, 4 गुना बढ़ गया,
चार गुना बढ़ गया। रीडिंग कुछ है आ कुछ रहे हैं।
आ कुछ हो रहा है, जाओगे ठीक करान कोई नहीं ठीक करता, सुनता ही नहीं कोई भी उसके।
रीडिंग एवरेज कहता एवरेज भरने पड़ेंगे।
हाँ है ना, बिजली आ गई, पेट्रोल डीजल गुजारा नहीं हो रहा किसी का, फैक्ट्री वाले का नहीं कीमत पूरी हो रही, जमींदार पे नहीं जमी, जमीन की पूरी हो रही, और अपना साधन चला दिया ना उसने नहीं समझ मारा। पिछले 8 साल से जो आपकी जमा पूंजी थी वह रोज घटन लाग रही सबकी, एक लेगी मेरी या एक लेगी आपकी नहीं, सबकी।
आपके स्कूल बर्बाद होने लग रहे, बच्चे बिल्कुल नहीं पढ़ रहे, मोबाइल टेलीविजन ने बर्बाद कर दिए, नौकरियों की कोई जगह नहीं बची, सारे सरकारी डिपार्टमेंट बेच दिए। कि, के, कैसा समाज दोगे अपने बच्चा ने? सोचा कुछ? भाई ये जो बच्चे पीछे बैठे हैं, परमात्मा का रूप होया करें बच्चे, हमारे बड़े बुजुर्ग ने कहा करें, गांव के सबके साजले होया करें। अब सब ना अपने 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 घर में दबोच के रख लिए। अरे जब ये बड़े होंगे तो इन घर कब तक रखोगे? फिर तो समाज में ताड़ने पड़ेंगे। और जब समाज में नशाखोरी होगी तो कैसे बचेगा? समाज में अगर गुंडागर्दी होगी तो कैसे बचेगा? समाज में बेरोजगारी होगी तो कैसे बचेगा? कैसे बचाओगे? दो साल तक एक बीमारी के नाम पे आपके बच्चों की जिंदगियां बर्बाद करके रखी रखी ना? स्कूल बंद रखे।
बिल्कुल बंद रखे।
आया कुलदीप बिश्नोई, आया भूपेंद्र सिंह हुड्डा, आया कोई और नेता, अरविंद केजरीवाल आया हो, कोई दीपेंद्र आया हो, कोई चौटाला में तो आया हो, कोई घोटाला, को, कोई आया हो सुसरा, एक भी नहीं आया।
नहीं आए। कोई नहीं आया। कोई नहीं
क्या खतरा आए थे? ये बयान सुन लो आप आले के जी आदमपुर में चुनाव है, बोला आदमपुर मेरा परिवार है, मेरा घर है, हैं?
डेली कहते हैं। डेली कहते हैं।
ये बयान ही हो देता है। दूसरे भी आओगे, बोला इन्होंने इतने साल तक कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया, लेकिन जो ढाई साल में आपके साथ अत्याचार हुआ एक फर्जीवाड़े के नाम पे, उसका हिसाब मांगोगे आप? मांगना ही नहीं आता।
जानकारी नहीं।
सबसे बड़ी बात, मांगना ही नहीं आता। बच्चों के भविष्य के लिए क्या सवाल उठाने, उठाने ही नहीं आते। हमें सिर्फ जात देख के वोट, पार्टी देख के, धर्म देख के वोट करनी आवे। हमने न्यू बेरा ही नहीं अपने बच्चों के लिए मुद्दा क्या चाहिए। भाई साहब, असलियत में समाज उस दौर में पहुंच चुका है कि सरकार का एक फरमान लगेगा और वो आपको ये कह देंगे किसान क्रेडिट कार्ड के नाम पर बाकी जितने भी लोन ले रखे हैं सारे जमा कराओ। किसी की गुंजाइश नहीं है आज के टाइम जमा कराने की, वापस ब्याज भी नहीं पूरा होता।
ब्याज ही नहीं होता जी छठे महीने तो दस हजार रुपये ब्याज नहीं भर पाते।
ठीक है जी। अब घणखरा तबका न्यू समझो बर्बाद की, बर्बादी की बिल्कुल किनारे पर खड़ा है, एक ठोकर मारनी और खत्म। अगर शरीफ आदमी नहीं उठा तो आपको एक चीज बताते हैं, आप गुलामी से मात्र तीन साल दूर हो। गुलामी से मात्र तीन साल। चिप वाले मीटर लगन लग रहे हैं, जहां जहां बुजदिल लोग हैं, मुझे नहीं पता आपके गांव में लगे हैं कि नहीं लगे, ठीक है, लेकिन जहां जहां बुजदिल लोग हैं, बुजदिल लोग कौन?
अभी तक नहीं लगे।
जो कभी भी कोई आवाज नहीं उठाते, जो ना किसी आंदोलन में खड़े होते, जो चुपचाप बैठे रहते हैं, वहां वहां चिप वाले मीटर लगने शुरू हो लिए। अब ये चिप वाले मीटर क्या क्या सीन है कि आपका बिजली का बिल आपके आधार कार्ड के साथ जोड़ रहे हैं।
फिर पानी की पाइपलाइन नई बिछन लग रही कहीं कहीं गांवों के अंदर, वो भी आधार कार्ड के साथ जोड़ रहे। आपके डांगरों के भी आधार कार्ड बन रहे हैं, पशुओं के भी कान पे लगा रखे हुए हैं, वो आधार कार्ड आपके आधार कार्ड के साथ भी जोड़ रहे। आपके पूरे परिवार को भी आधार कार्ड के साथ जोड़ रहे, आपका बैंक का खाता भी आधार कार्ड के साथ जोड़ रहे, आपकी आईटीआर भी आधार कार्ड, आपकी प्रॉपर्टी, खेत की जमीन, आपका ड्राइविंग लाइसेंस, आपके परिवार की सारे कागज आधार कार्ड के साथ जोड़ने लग रहे। इसका मतलब समझते हो क्या है कि उनको एक बटन देखना है और उसके बाद पूरे परिवार का लेखा जोखा सामने। अगर आपके पूरे परिवार में से एक भी आदमी सरकार की बात मानने से मना कर रहा है तो सारे परिवार की सारी सेवाएं बंद। ये खेल चल रहा है और आपके ऊपर ये पिछले दो साल में टेस्टिंग कर चुके हैं कि इनका लठ मारोगे, लठ मार के घर में कैद करोगे तो भी ये कुछ नहीं बोल दे, इनके बड़े बुढ़ा के ताश खेल दो लठ मारोगे तो भी जवानों का खून नहीं उबलता। इनने देख लिया कि इनके बच्चों की पढ़ाई बर्बाद हो जाओ, इनने बोलना ही नहीं आता। इनने देख लिया इनके धक्के थे इनके शरीर में कोई केमिकल घुसा दो, इन्हें बोलना ही नहीं आंदा। आपका शरीर बीमार भी नहीं फिर भी धक्के तो ठोक दिए, क्यों है? ईब जुन से बालका ने अठारह अठारह साल तक कम के बालका ने लुआ रखे ना, जिनका है अठारह बीस बाईस पच्चीस, जब ब्याह होएगा ना औलाद पैदा नहीं कर पाओगा उनमें तो नाइन्टी परसेंट तो पूरा खेल खेल लिया इन लोगों ने, किसी ने पता ही नहीं। आपके गांव में दर्द की संख्या, दर्द बढ़ गया होगा जिसने भी लुआए हैं, दर्द, सिर में दर्द, गोड्डा में दर्द, जोड़ों में दर्द, हार्ट अटैक के केस, ब्रेन हेमरेज के केस, लकवे के केस कितने बढ़ रहे होंगे आपके आसपास, कैंसर के केस, कोई बोला ही नहीं। रोज बढ़ेंगे, अभी और बढ़ेंगे। अभी तो देखना पच्चीस तक चलते चलते गिरने ले शुरू हो गए हैं लोग। ऐसे बैठे बैठा मैं बोल रहा हूं, बोलते बोलते टक, सुनते सुनते टक, ड्राइवर चला गाड़ी चलाते चलाते टक, किसी का पता ही नहीं है, ऐसे ही योन लग रहा। और लोग क्या सोच रहे, पहले भी तो या करते, सरकार के फेवर की बात करने वाले लोग ऐसा बोलते हैं, पहले भी होते थे। उनको यह बताना, पहले पांच पांच साल के बच्चों के नहीं होते थे, पांच पांच दिन के, तीन तीन साल के बच्चों का ब्रेन हेमरेज नहीं होता था पहले। लेकिन नहीं, कोई मतलब नहीं। अनाज मंडियां खत्म होने लग रही, किसी के कानों पे जू नहीं, आपके स्कूल बंद करने लग रहे, कोई चुप है। रोडवेज बर्बाद कर दी, रेलवे बर्बाद कर दिया, एयर इंडिया बर्बाद कर दिया, डाकखाना बर्बाद होने लग रहा, जो हैवी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज वाली बी एच ई एल वह बंद हो ली, हेल बंद हो ली, बैंकों को प्राइवेटाइज करने जा रहे हैं।
बैंक आदि
आपके समझ में नहीं आ रहा। आपका पैसा बैंक में पड़ा है, पैसे निकलवाने पे भी चार्ज, पैसे जमा कराने पे भी चार्ज, और आप चुप हैं। कमाल है।
तो भी पूरा नहीं देते।
बोला हमारा पैसा और हमारे ऊपर ही पाबंदी, इस फालतू नहीं कटवा सकते।
पचास हजार एक लाख।
चाहिए तो पचास हज़ार मिलेंगे।
है? समझ में नहीं आ रहा अपने कि हम ऑलरेडी गुलामी के बिल्कुल सिरे पे बैठे हैं, सिर्फ डिक्लेयर करना बाकी रहता है। अब मान लो हम ऐसे ही रहे, आप सिर्फ इतना सोच लो कि आने वाले दस साल में आप अपने बच्चों को कैसा भविष्य दे के जाओगे। मुझे नहीं लगता कि हमारे बच्चों के लिए कहीं भी जगह बची होगी। फिर ये चालू करेंगे जिसका नाम है यूनिवर्सल बेसिक इनकम, यूबीआई। अभी आपकी डिजिटल करेंसी होने वाली है, क्या आपको पता है?
नहीं पता।
आपका जो पैसा है ना, ये धीरे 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 आपकी जेब से निकाल करके आपका जो सोना है, आपके जो घर में जितनी भी धातु या जमीन या मकान है, उस सारी पर लोन करके वो बैंकों की तरफ लेके जाने लग रहे हैं। और बैंकों का जो पैसा है वो अब नोट की शक्ल में नहीं है, वो आपके मोबाइल में नंबरों की शक्ल में है। जैसे अब आपसे कहते हो कि मैंने लोन ले लिया दस लाख का, अब बैंक आपको दस लाख रुपए का कैश नहीं देता, अब बैंक आपके खाते में भेज दे है। आपको भी अगर दुकान पे पैसा खर्च करना है तो मोबाइल निकालो और आप खर्च कर देते हो ऐसे ही मोबाइल के साथ ही, है ना। वो पैसा है ही नहीं कहीं। अब उनको आधार कार्ड के साथ जोड़ना है और फिर बंद करना है, ब्लॉक। पहले तीसरी डोज लुआ का, उसके बाद खुलेगा, फिर क्या करोगे? पहले जो सरकार जो बोला था ना, या चौपाड़ में बैठ के सरकार के खिलाफ बोलने लग रहा था बुला रहा, तुम बैठे थे वहां, पहला माफी का नामा लिख के दो नहीं तो पैसे बंद। ऐसा काम होने वाला है आपके साथ, सबके साथ। अगर आप चाहते हो ऐसा ही रहे तो भाई फिर तो आपका कुछ काम नहीं, और अगर आपको लगता है कि भाई ये चीजें बदलनी चाहिए तो उसका एकमात्र एक रास्ता है, गाम राम की सोच बदलनी पड़ेगी। मुश्किल है, लंबा रास्ता है, लेकिन बकान के रास्ते तक बेटर है। ये प्लान करना पड़ेगा कि अगर आज से इस पीढ़ी तक अगली पीढ़ी के लिए कैसा समाज देखना चाहते हो। अगर ऐसा तो समाज देखना चाहते हो जो आपस में लड़ मर के कट जाए, तो भाई ठीक है, कोई बात नहीं, कह दियो यहां से जाने के बाद ये तो सरकार का विरोधी था, ये तो मोदी विरोधी था, न्यू कह दियो छुट्टी, कांग्रेस ही कह दियो, आम आदमी पार्टी कह दियो, किसी का कह दियो, हमारा कोई बना, सारे हरामखोर हमारे कहते तो। लेकिन जब न्यू लगता हो कि भाई ये तो गांव तो सुधारना पड़ेगा, तो भाई फिर गांव के आदमी ने सुधारना पड़ेगा। देखो जी, सरपंच नहीं सुधारेगा, बताऊं क्यों? क्योंकि सरपंच के बारे में मैंने तो पूछा ताऊ सरपंच किन्हें बनाओगे, तो दस में तय पांच छह सरपंच आदमियों का, पांच छह ताऊओं का एक जवाब होया करे, देखांगे भाई कौन खर्चा ज्यादा करेगा, यही जवाब होया करे।
यही बात।
इस अब जो आदमी दस लाख रुपया खर्च करके सरपंच बना है और सरपंच का तो मान दे सिर्फ चार हजार रुपये है भाई, चार हजार रुपये महीना मतलब साल में ढाई ला-, अ, साल में कितना, पचास एक हजार, अड़तालीस हजार रुपये बना। अब पचास हजार रुपया साल में मिला, पांच साल में कितना, ढाई लाख रुपया। तो ढाई लाख रुपए जिन्हें पूरे पांच साल में मिलने वाले हैं, वो आदमी दस लाख रुपया खर्च करके कैसे सेवा करेगा?
नहीं कर पाएगा। दस के पंद्रह कमाओ
जब तक वो दस के सौ नहीं करता ना, जब तक उसको ये उम्मीद नहीं होती कि दस लाख रुपए खर्च करके मैं एक करोड़ कमा लूंगा, तब तक वो सौ-, दस लाख खर्च नहीं करेगा। इसका मतलब आपका एमएलए, आपका पार्लियामेंट का मेंबर, आपका मुख्यमंत्री, आपका सरपंच, जिला पार्षद और ब्लॉक समिति वाला आदमी आपके गांव के लिए कुछ नहीं करेगा, कर ही नहीं सकता। कारण क्या है कि वो आपके बीच स्थापित होने के लिए करोड़ों रुपया खर्च करने लग रहा है। कैसे कर देगा वो आपके लिए? नहीं कर सकता। फिर कौन करेगा? भाई बल्हारा बड़ा ज्ञानी आदमी आया और आके गांव को ज्ञान दे रहा है और आपको लगे भाई बल्हारा करेगा, और फिर आपको बताओ जी बल्हारा साहब आप आगे चलो, बल्हारा भी नहीं करेगा, पक्का बेच के जाएगा। समझ गए बात? बाहर का कोई आदमी आपके गांव के लिए अगर ये कहता है ना कि आप लोग मेरा साथ दो, मैं आपके गांव ने बदलूंगा, यकीन मानियो सबसे बड़ा ठग है वो। क्योंकि गांव आपका, समस्या आपकी, समाधान आपको पता, तो बदलना भी आपको ही पड़ेगा। बस ये बात जिस दिन समझ में आ गई, उस दिन शरीफ आदमी घर से बाहर निकल लेगा, उस दिन इन नेताओं से सवाल भी पूछ लेगा, उस दिन अपने बच्चों के लिए आवाज भी उठा लेगा, और उस दिन जो जो चीजें समाज के अंदर गलत हैं और जो उसके बच्चे को बर्बाद कर रही हैं वो उनको ठीक भी कर लेगा। टाइम लग जाएगा, टाइम ही तो लगेगा भाई। ये तो मैं ये नहीं कहता कि आज आपने जागे और आज ही के आज ही ऐसे बटन दबा और चीजें ठीक हो जाएंगी। टाइम लग सकता है, लेकिन बदलना गांव के आदमी को पड़ेगा, बाहर का आदमी नहीं बदल सकता। हम इस दौरान आपके बीच आए हैं सिर्फ ये कहने के लिए कि देखो जी, हमारी आपसे एक गुजारिश है, अगर आपको ये तो लगता हो कि गांव के आदमी की सोच बदलनी पड़ेगी तो एक काम कर लो, हम आपको ये भी आइडिया दे देंगे कि एजुकेशन ऐसा शिक्षा व्यवस्था तैयार करके दे देंगे कि आपके गांव में एक भी बच्चा बेरोजगार नहीं रहेगा, इसकी गारंटी है। करना गांव वालों को पड़ेगा। हम ट्रेनिंग देवांगे गांव के लोगों को, भाई यह चीज नहीं सुधरेगी, यह चीज नहीं सुधरेगी, ऐसे सुधरेगी, ये ऐसे सुधरेगी। फिर खेती, आप खेत में जितना केमिकल डालता है किसान, वो सारा बिना केमिकल के, ये सुनील बैठा है, बिना केमिकल मतलब आपकी फसल का एक दाना कम नहीं होने देवा, इसकी गारंटी जनता सरकार मोर्चा देवा।
फसल पूरी होगी बिना केमिकल की। एजुकेशन आपकी शिक्षा बच्चे की होगी रोजगार देने वाली। न्याय व्यवस्था, गांव के मुकदमे बाहर क्यों ना जाएं, गांव का पैसा बाहर नहीं जाना चाहिए। गांव के अंदर ही वो तरीका हो कि गांव के हर बच्चे को रोजगार मिले और गांव का पैसा गांव के पास ही रहे। अगर ये व्यवस्था अपन ने कर दी तो अपना गांव समृद्ध हो जाएगा। नहीं तो शिक्षा के नाम पर लुटन लग रहे, हेल्थ के नाम पर लुटन लग रहे। क्यों जी लुट रहे हैं भाई? शिक्षा का एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको, एक छोटा सा एग्जाम्पल दूं। एक गांव था जिसकी जनसंख्या थी लगभग चार साढ़े चार हजार। हमने वहां घर घर जाके पूछा, भाई तुम्हारे कितने पैसे खर्च होते हैं, आ, कितनी फीस देते हो स्कूल में, कितना क्या कुछ है, वो सारी जानकारियां दी। पांच मिनट की बात हो रहा है, कोई बात नहीं। तो कितना पैसा खर्च करते हो, हमने इसकी जानकारी दी। तो क्या बोलते हैं, साढ़े तेरह सौ बच्चा बाहर पढ़ने के लिए जाता है और लगभग तिरपन लाख रुपया, बावन तिरपन लाख रुपया उस स्कूल, मतलब चार पांच स्कूलों की फीस जाती है। आपके गांव में ऐसे होगा, बच्चा आपका प्राइवेट स्कूल में पढ़ा है, वही पांच चार प्राइवेट स्कूल है, उन्हीं के मालिक पढ़न लग रहे और आठ दस साल से पढ़न लग रहे। आप लाखों रुपया महीने का, मैं उस गांव की बताऊं, पचास लाख रुपया महीने का गांव का इकट्ठा हो गया उनकी जेब में जावे। साल का कितना हो गया? लगभग छह करोड़। पांच साल में कितना हो गया? लगभग तीस करोड़। सारा गांव मिलकर तीस करोड़ रुपया पांच छह स्कूल के मालिकों की जेब में पूछ लिया। मालिकों की तो बड़ी बड़ी कोठियां भी बन गई, उनने तो दो दो किले और ले लिए, उनने तो बड़ी बड़ी गाड़ियां ले ली, वो तो बड़े बड़े टॉप क्लास उनमें रहते हैं और जहां भी जहां मौज कर रहे हैं। और गांव के बालका ने क्या मिला उसके बदले में? पूरे पांच साल में आप अपने गांव में तो बता दो कितनी नौकरी है,
दस भी नहीं है।
दस भी नहीं है ये बता रहे हैं, मैंने को पांच भी नहीं पावे,
नहीं है।
यानी एक साल में एक नौकरी। फिर वो जो तीस करोड़ रुपया पूजा वो किसने दिया, किस चीज के नाम का दिया, कुछ नहीं पता। यो ये काम शरीर के साथ हो रहा। मारी दादी, मारी माँ, मारी नानी, उनकी रसोई में या हमारे खेत में ऐसी जड़ी बूटी आया करती, कुछ हो जाओ शरीर में, उड़ते लिया और खा लिया और हो गया। ये बापा कितने लाख रुपया, उसी गांव की बात बता रहा हूं, बत्तीस लाख रुपया महीने का अस्पताल में देने लग रहा। साल का हो गया लगभग तीन चार करोड़ रुपया गांव का। आपके गांव का हिसाब लगा बताऊं, आप जिसकी जनसंख्या उसके हिसाब से हिसाब ला लियो।
मेरा कहने का मतलब क्या है, अगर गांव बैठ के चर्चा करे और कुछ नौजवान आगे आए तो उनको उनके स्वास्थ्य के ऊपर, खेती के ऊपर, शिक्षा के ऊपर, रोजगार के ऊपर ट्रेनिंग देने का काम करेगा जनता सरकार मोर्चा। करना पड़ेगा आप लोगों को, और उससे पहले गांव की सोच बदलनी पड़ेगी। तो आपको लग के अगर आप लोग इकट्ठे होकर के, अगर ये ठीक तो लगता हो ये रास्ता ठीक है, तो आप इकट्ठे हो गए, फोन नंबर अपना इकट्ठे ले लो सारे के सारे कि ये लोग थे, और अगली बार जब हम कोई प्रोग्राम करें तो तरीके से बुलाओ गांव वालों को। मैं तरीका मैं बताऊंगा, तरीका क्या है, मैं आपको तरीका बताता हूं। अपने गांव की एक कल्चर है, गांव में ना ब्याह होया करे जुकर चूल्हा न्योंद होया करे, चूल्हा न्योंद, चूल्हा न्योंद है, तड़की नहा धो के कपड़े ड्रेस बिछा कर बैठक में बैठ जाएगा, अपना डब्बी आओगा, गया नहीं तू ब्याह में, कोई बुलान तो आया ही नहीं, होया करे बुलाना होगा, जिसके ब्याह है वो बुलाना होगा। आ लिया बुलान, भाई देवेंद्र चाल, देवेंद्र बोला चल आन लाग रहा, बैठे रहो फिर थोड़ी बार में, अब चलना फिर, अक एक बार और आन दे। देखो उसने पता चूल्हा नहीं होता है, घर में अपने खाना नहीं बन रहा, उसको मालूम है वहीं जाके खाना, लेकिन बिना बुलाए नहीं जा रहा ब्याह में भी। तो आप क्या सोचो, गांव ने बदलने की इस पूरी प्रक्रिया में गांव वाले भाज का जाएंगे अनाउंसमेंट करने से? अनाउंसमेंट करने से नहीं आएंगे, बुला के लाने पड़ेंगे, चिट्ठी दे के बुलाने पड़ेंगे। वह चिट्ठी मैं आपने दे दूंगा, आप उसका प्रिंट आउट निकाल के फोटो स्टेट करवा के गांव के घर घर जाके दे के आना पड़ेगा। फलानी तारीख ने यहाँ पे भाई डॉक्टर साहब आओगे, देवेंद्र आओगे, जनता सरकार मोर्चा आएगा और आके सारे के सारे बात सुनो। जब गांव को यह पता चल जाएगा कि ये गांव के बच्चे हैं जो इस मिशन पे काम कर रहे हैं, उसके बाद वो साथ भी देंगे। क्योंकि जब तक उनको पता ही नहीं आप कितना बड़ा काम कर रहे हैं गांव के लिए, फिर क्यों साथ देंगे? नहीं सोचेंगे अरे यहाँ भी कोई ना कोई राजनीति करने वाले होंगे, यहाँ भी वोट मांगने वाले होंगे, यहाँ भी कोई सामान बेचने वाले होंगे, जो करवा एमएलए वाले अगर मेंबर बनाओ, ये सोचा ना कुछ न कुछ देना लेना आए होंगे। नहीं, वो मानसिकता ये रहेगी क्योंकि पिछले बीस तीस साल में गांव के आदमी ने धोखा ही धोखा देखा।
मानसिकता यही रहेगी, यही चल रहा है।
यहां एक चीज है, अपनी एक कमिटमेंट है, ना तो गांव को एक भी पैसा देने का हमारा ब्योंत है, ना एक भी पैसा लेने का हमारा लालच है। ठीक है जी, ना पैसा देंगे ना पैसा लेंगे। और जो आपके गांव के लिए करने के लिए समय की, ट्रेनिंग की, किसी चीज की जरूरत पड़ेगी, उसके बदले में कुछ नहीं लेंगे। समझ गए ना बात? आपको ये लगता हो भाई जो मान लो टेम हो रहा है, आज तो हमारी तो रोटी आगे बन रही है, हम नहीं बताते, पर जो मान लो आपके गांव में आए सांझ ना रोटियां का टाइम हो गया, खुआई जाओ तो खुआ दियो, नहीं तो भी नहीं मांगते।
समझ गए बात आप? कहने का मतलब ये है कि भाई हम इस काम के बदले में आपसे कुछ नहीं मांगते। वैसे आपको ये लगेगी इन बालका ने भाई इतनी इस चीज की जरूरत है यार, इनके चारों तरफ चार आदमी खड़े हो गए तो मदीन को मदद की जरूरत है तो वह खड़े होने के देने की, वो भी दे तो दो, नहीं तो नहीं, जो ठीक लगे दो। अदरवाइज आपसे ये गुजारिश है कि भाई अपने बालकन बचा लो, आपका गांव है बर्बाद होने लग रहा है, सरकारों को कोई फर्क नहीं पड़ता। जिस टाइम पे कांग्रेस की थी तो भी कहीं नहीं किसान जमींदार जो है और मजदूर जो है वो मौज कर रहा था, सोने की थाली में खा रहा था। आम आदमी पार्टी वाले दिल्ली में इब भी चलान कटन लग रहे मेट्रो में, इस टाइम भी मेट्रो में चलान कट रहा है। तो अगर आम आदमी पार्टी ने दोगे तो भी वही काम करेगा यहाँ भी। जिस टाइम हरियाणा में 500 का था वहां 2000 का था, ठीक है। और आप वाले इस बिश्नोई का तो खेल आपने देख ही लिया होगा, ठीक है जी। इसका तो खेल ऐसा है, इसने तो मतलब यो तो वो बैंगन है, थाली का बैंगन, इसका तो पता ही नहीं चलता यो है ससुरा किस तरफ का।
एक बात और है भाई साहब, मारे के रखे और अभी मशीन में जमा नहीं, बुद्धि फिर जाए, देना भी नहीं दे जाए बैठ के बुद्धि फिर जाए हमारी
मशीन में देने जाओ
मशीन में बटन दबा मानी, बटन दबा मानी
बटन दबाने जाओ तो क्या अंकल जी?
उसका कारण बताऊं मैं था उन्होंने कहा भाई मशीन में बटन दाबे बुद्धि फिर
बिना कौन दे एक, एक मिनट, एक मिनट सुन तो ले, कोई बात नहीं। मारे मैं कुलदीप ने वोट कौन देवा, मैं चौधरी बलदान
हाँ बस चौधरी भजन लाल ने भी मिला वोट।
उसको वोट देंगे पूरे से, मतलब जब बच्चा लिखड़े करता ना, जब बस दो बस भरी जगह जाए करती टिप्पन लेके, और वो सुने कर तो जाने मजदूर की जगह बिना वोट देवा मैं चौधरी ने।
हाँ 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 हाँ। मैं, मैं बताऊं ताऊ क्या है,
अभी थे बिना बताओ बताओ जी बारह मासी बताओ, वोट तो जाए नहीं बढ़ी जाए जी कितने ही थे बाबा।
कोई बात नहीं ताऊ। देखो क्या होता है, वो तो आपकी स-,
अच्छा भैया तू ही बताओ मार दिए इधर के
वो तो,
ना वो मैं दे दूंगा चाबी।
चाबी दे दी भैया, ये जगह मैं ना मेल दी कुर्सी।
वो तो समझ के ऊपर है,
हाँ वो मैं मिल गया चाबी दे
वो तो समझ के ऊपर है कि कौन आदमी किसको वोट कर रहा है, है कि नहीं। लेकिन बात यह है कि अगर आप लोग अपने इस गांव को बचाने के अभियान में शामिल नहीं होगे ना, तो फिर ये न्यूए लूटते रहेंगे और यह बर्बादी न्यू ही चलती रहेगी।
बस आज तो इतना ही।
ठीक है, बारिश आ गई है, ठीक है, हाँ बारिश आ गई है, आप लोग गांव को बचाने की इस मुहिम में शामिल हो, बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा शामिल करो लोगों को।
करवाओगे तो होगा।
तो अगली मीटिंग गांव के अंदर तरीके से एक बार इनविटेशन दियो, मैं आपको वो दे दूंगा तरीका कौन से फार्म है, और एक, एक चिट्ठी बना रखी है हमने, वह चिट्ठी गांव-गांव जाएगी ना, घर-घर जाएगी, तो गांव आएगा। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग आए, इतनी रात तक बैठे रहे।
अरे कुर्सी भैया महीना मिल तो गए हुए हैं दवाई।
हाँ अंदर कर देंगे जी।